क्या तुम्हें लगता है लड़का वाफी जादो गरी जानता है हाँ अगर तुमने कुछ गरबड की तो यह तुम्हें बंदर में बदल देगा समझे जिनाब आप इस रास्ते पर चलते जाएए जादू गर समनाटिस आपकी राह देख रहे हैं शुक्रिया जिनाब मैंने अपने आपको एक लंपी और अंधीर सी गली में पाया अजीब अजीब मुझस में दोनों तरफ से मुझे घूर रहे थे मैं अपने एहसासाद बयान नहीं कर सकता था मैं इस शक्से मिलने वाला था जिससे मुझे दुनिया में सबसे ज़ादा डर लगता है महां के मनाज़र और आवाजों ने मुझे हिला कर रख दिया और अचानक उदर ही रुको अगर करीब आये तो मैं तुम्हें मार डालूंगा कीदे इधर आओ तरिंदे तुम्हें जरूर मालूम होना चाहिए कि दोस्तों दुश्मने क्या फर्दों पाए समझे कुछ आइंदा के लिए खबरदार रहना मेरे साथ आओ तुम्हें दिखाता हूं के जादू गरी चीज़ क्या है रात जब लोग अपने खौफ के साथ हकेले होते हैं ये रूच होता है अम्हेरी ताकतों का जब लोग कंबल में कपकपाते हुए अपने बंद कमरों में होते हैं और डर रहे होते हैं ये वक्त जादू करोगी जाना तादू का हुआ है जान खुदा इंसान शैतान खुदा और आख की अजीन ताकतों के आगे जुप जाओ जो मार देनी की सलाया द्रते हैं वक्त तुम्हारा भी हो सकता है और तुम भी एक जादूगर हो सकते हो तुम्हारी लोगे हमसे आलेक होगा और अब से तुम जादूगरी के तरेक युपट अर्थ असल करोगे तुम अंधेरी ताकतों पर कावू पाओगे लोगों के दिमाग पर काबू पाने के लिए शर्ट की ताकत को इस्तमाल करोगे और खेलोगे उनके खौफ से और बहुत से भेट अब तुम एक नई दुनिया में दाखिल हो रहे हो एक नई सिंदगी में जहां तुम अपने बक्त के बड़े बड़े चादुगरों से मिलोगे गूरू डेट और क्यूटो जिनके नाम उनकी अजीम ताकत की वज़े से खौफ की अलामत है इन चाहिल लोगों की नजर में अब ये एसास बैट चुका है लोग तुम से डरेंगे और तुमारी अबादत करेंगे और तुमारी ताकत से खौफ काएंगे उवेद है उवेद क्या तुम इस सब को महसूस कर सकते हो जी जी मैं इसे महसूस कर सकता हूँ बिल्कुल महसूस कर सकता हूँ जी जी ओबैर मैं देख रहा हूँ तुम मेरे काम को आगे बढ़ाओगे और दुनिया के अजीम जादुगर बनोगे मेरे साथ रहो और सीखने की कोशिश करो और याद रखो अगर तुमने मुझे दोखा दिया तो मैं तुमें तबाद कर दूँगा जी ठीक है जी ठीक है जीते तुम भी मेरे साथ आओ हुबैर आओ अब हमें अपना काम शुरू करना चाहिए तुम उन बहुत कम लोगों में से हो जिनोंने मेरी ये खोफिया चीज़े देखी है कोई जिन्दा नहीं रहता बादशा नौरेसेस भी नहीं जानता है कि इधर क्या होता है क्योंकि उबैर राजदारी हमारी असल ताकत है हर कोई यहां तक कि बादशा नौरेसेस भी हमसे डरता है और हमारी ताकत को सबसे बड़ा मानता है अजली की ताकत के जरीए मैं चांद और तमाम ताकतों से कहता हूँ कि वो शर्क के सामने जुक जाएं मैं अंधेरे की ताकत से कहता हूँ कि मैं आपके इंतकां से काबू पाता हूँ मौत के खौफ पर इस पैल को इस शेर को बक्रे को इन सब को खौफ में त्वियर किया जाता है सनाटस को ये सब करते देखकर मैं भी डर गया और इस काम से बाज आने का इरादा किया इसके खतरनाच तजर्बे से मुझे अजीब सी हालतारी हो गई थी मगर इसकी गहर मौजूदगी में इसकी बातों के वारे में सोचता रहा कि क्या एक दिन मेरे पास भी ताकत होगी लोगों को काबू करने की उनकी दिमागों और जिंदगियों पर चाने की मुझे क्या हो रहा है सनाटस के इस तजर्बे और इसकी जादूगरी ने मुझे सच्चाई से दूर करता है थादस के लादस वादस के पान लूगों तब्स्टाइब चैंगा मुझे जादस करने के लें खास से दूर्बे पास ठाब्स्टाइब पास से चादस झाल झाल यह एक हिस्सा जो हम इस्तमाल करते हैं जादुगरी की ताकत से हम इनके कंजोर जेनों पर काबू पाते हैं नहीं नहीं यह सीखना मेरे लिए मुश्किल होगा नहीं उबैद मैं तुम में दाकत देखता हूँ तुम मेरी जादुगरी के जरीए से बड़ी बड़ी संतनतों को काबू में कर सकते हो तुम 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 जादुगरी में मेरे वारिस बनोगे और लोग तुम्हें सच देंगे क्या वाक्य मुझे बताईए मैं ये ताकत कैसे हासल कर सकता हूँ तुम्हारे लिए ये बहुत आसान होगा मुझे तुम्हारी सिर्फ एक चीश चाहिए तुम्हारी मुकम्मल रजावंदी मुझे तुम मेरे इलावा और किसी की बात नहीं मानोगे और ना ही किसी की हिडायट पर चलोगे तुम मेरे रहोगे सिर्फ मेरे और हम मिलकर यहां पर हकूमत करेंगे घर की तरफ जाते हुए मैं पिछली रात के वाक्यात के वारे में सोच रहा था मैं बहुत परिशान था, मेरा दिमाग अब रालूद हो गया था सेनाटस की मौजूद की में मजभूस सा हो गया जो ताकत और हुकमराणी चो उसमें वादे किये थे मैं उन असरात को रोप नहीं पा रहा था कोई चीज कम सी लग रही थी, मेरा दिमाग तुझे से था ही नहीं मैं उस महरबान दर्वेश को देखना चाता था जिससे मैं पिछले दुनों मिला था